नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
दो अप्रैल से शुरू हो रहा चैत्र नवरात्र का अनुष्ठान। इस वर्ष चैत्र नवरात्र का अनुष्ठान दो अप्रैल से प्रारंभ होगा। मां दुर्गा के भक्त 10 अप्रैल को चैत्र नवरात्र के अनुष्ठान की पूर्णाहुति करेंगे। 10 अप्रैल को ही रामनवमी का भी त्यौहार मनाया जाएगा। ऐतिहासिक मां भद्रकाली मंदिर के पुजारी नागेश्वर तिवारी ने बताया कि 2 अप्रैल शनिवार के दिन देवी मंदिर में चैत्र नवरात्र के कलश की स्थापना होगी। चैत्र नवरात्र के प्रथम दिन से ही भगवती की उपासना के लिए दुर्गा सप्तशती का पाठ प्रारंभ हो जाएगा। 9 अप्रैल को महाअष्टमी का उपवास होगा। वहीं 9 अप्रैल की रात दस बजकर छब्बीस मिनट के पश्चात महाअष्टमी के गमन तथा महानवमी के आगमन के बीच चैत्र नवरात्र की संधि बलि दी जाएगी। 10 अप्रैल को कलश विसर्जन तथा हवन के पश्चात चैत्र नवरात्र के अनुष्ठान की पूर्णाहुति होगी। मौसम विभाग के अनुसार बंगाल की खाड़ी में होने वाली शुष्क व नमी हवा के हलचल की वजह से झारखंड और इसके सीमावर्ती इलाकों में आसमान में बादल घुमड़ रहे हैं। हालांकि बूंदें जमीन पर नहीं आ रही। वैसे मौसम विभाग ने शुक्रवार और शनिवार को मौसम शुष्क रहने और आसमान में आंशिक बादल छाए रहने और इस दौरान अधिकतम तापमान में कोई बढ़ोतरी नहीं होने की बात कही थी। मौसम विभाग के अनुसार 27 मार्च से मौसम शुष्क और आसमान साफ रहने के कारण लोगों को थोड़ी उमस भरी गर्मी का एहसास होगा। वहीं 28 और 29 मार्च को भी कमोबेश यही स्थिति बनी रहने की अनुमान है। लातेहार में मुठभेड़ के दौरान तीन उग्रवादी ढेर। झारखंड के लातेहार जिले के सदर थाना क्षेत्र के हेसलवार जंगल में टीपीसी उग्रवादियों व पुलिस के बीच शनिवार को मुठभेड़ हुई। इसमें टीपीसी के तीन उग्रवादियों के मारे गए हैं। मारे गए उग्रवादियों में zonal commander Jitendra Yadav, area commander Chanchal Singh व एक ही की पहचान नहीं हुई है। पुलिस ने मौके से एसएलआर की एक राइफल और 150 गोली बरामद की है। जानकारी के अनुसार मुठभेड़ में दोनों ओर से करीब डेढ़ घंटे गोलीबारी हुई। बाद में पुलिस को भारी पड़ता देख उग्रवादी घने जंगल का फायदा उठाकर भागने में सफल रहे। पुलिस उग्रवादियों की धरपकड़ के लिए जंगल में तलाशी अभियान चला रही है। अराजपत्रित कर्मचारी महासंघ ने हड़ताल को समर्थन किया। झारखंड राज्य अराजपत्रित कर्मचारी महासंघ ने 28 और 29 मार्च को होने वाली राष्ट्रव्यापी औद्योगिक हड़ताल का समर्थन किया है। प्रदेश महामंत्री अशोक कुमार सिंह नयनने ने कहा कि नए लेबर कोड, सार्वजनिक उपक्रमों का निजीकरण, ठेकाकरण और बढ़ती बेरोजगारी सहित अन्य मुद्दों पर संघ ने सरकार के समक्ष मांगे रखी है। इस मांगों को लेकर सरकार गंभीर नहीं है, इसलिए महासंघ ने हड़ताल का समर्थन करने का फैसला लिया है। संघ ने सरकार से मांग किया है कि मजदूर कर्मचारी विरोधी नीतियों को निरस्त कर समानता एवं एकरूपता के आधार पर नई पेंशन योजना के स्थान पर सबों के लिए पुरानी पेंशन योजना लागू करे।
साहेबगंज जहाज हादसा में दो शव बरामद। झारखंड के साहेबगंज और बिहार के कटिहार के बीच गंगा नदी में हुए जहाज हादसे में अब तक दो शव बरामद किए गए हैं। दो अन्य लापता लोगों की तलाश जारी है। शनिवार को पहला शव नदी में बिहार के मनिहार घाट की तरफ मिला, वहीं दूसरा शव बिहार में ही दुर्घटना स्थल के पास से बरामद हुआ। मृतकों की पहचान विक्की महालदार और जुबैर के रूप में की गई। कटिहार के राजेश यादव और गोड्डा के मोहम्मद परवेज का पता नहीं चल पाया है। बता दें कि एनडीआरएफ की दो टीमें मौके पर राहत और बचाव कार्य में लगी हुई है। Ranchi के टोल प्लाजा पर ग्रामीणों का हंगामा। झारखंड के Ranchi जिले के मांडर प्रखंड के एनएच पचहत्तर पर टेढ़ी पुल के निकट स्थित टोल प्लाजा में स्थानीय लोगों से टोल टैक्स नहीं लेने की मांग को लेकर ग्रामीणों ने शनिवार को हंगामा किया। हंगामा करने वाले ग्रामीण मांडर व चान्हो प्रखंड के लोगों का टोल टैक्स फ्री करने की मांग कर रहे थे। उनका कहना था कि मांडर व चान्हो के स्थानीय लोगों को अस्पताल, स्कूल व हॉट व अन्य कार्यों को लेकर रोजाना कई बार आना जाना पड़ता है, इसलिए उनसे टोल टैक्स वसूले जाने का कोई औचित्य नहीं है। पूर्व डीएसपी बर्नार्ड किचिंगिया के निधन पर सीएम ने पार्थिव शरीर पर किया श्रद्धा सुमन अर्पित। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant soren राजधानी Ranchi के हरमू हाउसिंग कॉलोनी पहुंचकर पूर्व डीएसपी बर्नार्ड किचिंगिया के पार्थिव शरीर पर श्रद्धा सुमन अर्पित कर उन्हें नमन किया। मुख्यमंत्री ने उनके आकस्मिक निधन पर गहरा शोक व्यक्त किया और ईश्वर से दिवंगत आत्मा की शांति एवं परिजनों को इस दुख को सहन करने की शक्ति देने की कामना की। मौके पर मुख्यमंत्री ने दिवंगत बर्नार्ड किचिंगिया के परिजनों से मुलाकात की तथा उन्हें सांत्वना दी। सीएम ने कहा कि बर्नार्ड किचिंगिया झारखंडवासियों के हक अधिकार की रक्षा के लिए हमेशा संघर्षरत रहे। बारहवीं जूनियर राष्ट्रीय महिला हॉकी चैंपियनशिप में झारखंड की टीम असम को नौ जीरो से किया पराजित। आंध्र प्रदेश के काकीनाडा में 25 मार्च से 3 अप्रैल तक आयोजित बारहवीं हॉकी इंडिया राष्ट्रीय जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप 2022 में हॉकी झारखंड की टीम ने अपने पहले मैच में हॉकी असम को नौ जीरो गोल दाग कर बड़ी जीत से शुरुआत की है। झारखंड टीम मैच की शुरुआत से ही आक्रामक खेल खेलते हुए मैच के छठे मिनट में ही प्रमोदनी लाकड़ा ने फील्ड गोल कर टीम को बढ़त दिलाई। इसके बाद झारखंड की टीम ने लगातार नौ गोल किए हैं। क्रॉस कंट्री में आशा किरण बारला ने झारखंड को दिलाया गोल्ड। छप्पनवीं राष्ट्रीय क्रॉस कंट्री अंडर ट्वेंटी बालिका एवं सैफ क्रॉस कंट्री दौड़ में बालिका टीम चैंपियनशिप में झारखंड की आशा किरण बारला ने स्वर्ण पदक पर कब्जा जमाया। नई दिल्ली ओर से आयोजित छप्पनवीं राष्ट्रीय क्रॉस कंट्री दौड़ में नागालैंड के कोहिमा शहर में झारखंड के बोकारो की आशा किरण बारला ने बालिका अंडर ट्वेंटी आयु वर्ग छः किलोमीटर की दूरी को 22 मिनट सत्तावन सेकेंड में पूरा किया और स्वर्ण पदक जीता, जबकि गुजरात की दृष्टबेन चाऊ ने 22.53 मिनट के साथ रजत पदक पर कब्जा किया है।
झारखंड में कोरोना के चौदह नए केस मिले हैं, जबकि चौदह मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या संतानवे है। भारत में सोलह सौ साठ नए केस मिले हैं, जबकि तेईस सौ उनचास मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या बत्तीस हज़ार दो सौ चौदह है। हजारीबाग में बड़ी कार्रवाई, छापामारी में आरा मशीन समेत करोड़ों की लकड़ी जब्त। झारखंड के हजारीबाग जिले के बिशुनगढ़, बनासो, गालहोबार रोड में तीन स्थानों पर अवैध आरा मशीन और करोड़ों की अवैध लकड़ियां जब्त की गई है। गोपनीय ढंग से शनिवार को सुबह दस बजे तीन अलग अलग दल बनाकर छापेमारी की गई। हजारीबाग डीसी नैसी सहाय, एसपी मनोज रत्न चौथे और एसडीओ विद्याभूषण कुमार के नेतृत्व में तीन छापेमारी दल ने यह कार्रवाई की है। हजारीबाग जिले के बिशुनगढ़ प्रखंड से सत्रह किलोमीटर दूर बंद खारो जंगल से पंद्रह किलोमीटर दूर नागी गांव और अठारह किलोमीटर दूर बलमक्का गांव में एक साथ छापेमारी अभियान चलाया गया। अप्रैल महीने में पंद्रह दिन बंद रहेंगे बैंक। मार्च महीने में अट्ठाईस और उनतीस मार्च को बैंकों की राष्ट्रव्यापी हड़ताल के बाद अप्रैल महीने में भी बैंक आधे माह पंद्रह दिनों तक बंद रहेंगे। आरबीआई वेबसाइट पर उपलब्ध बैंक हॉलिडे लिस्ट के अनुसार अलग अलग राज्यों में अप्रैल माह में पंद्रह दिनों तक बैंक बंद रहेंगे। भारत में बैंक कब बंद रहेंगे यह रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और स्थानीय स्तर पर कभी कभी राज्य सरकारें भी तय करती है। बता दें, एक अप्रैल शुक्रवार को यह एक नए वित्तीय वर्ष की शुरुआत है, इसलिए कुछ राज्यों में बैंक खाते बंद होने के कारण बंद रहेंगे। झारखंड में लागू होगी पुरानी पेंशन योजना। मुख्यमंत्री ने कहा है कि सरकार बहुत जल्द राज्य में पुरानी पेंशन योजना लागू करने जा रही है। जल्द ही मनरेगा कर्मी और अनुबंध कर्मियों को भी बड़ी राहत मिलेगी। मुख्यमंत्री ने विधायकों की मांग पर विधायक फंड की राशि चार से बढ़ाकर पाँच करोड़ की घोषणा की है। बजट सत्र के समापन के दिन सदन में मुख्यमंत्री hemant soren ने कहा कि हम राज्य के लोगों को आग में नहीं झोंकना चाहते। उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान का हम सम्मान करते हैं। यहाँ पर जो भी कानून व नियम बनेंगे वह झारखंडियों को ध्यान में रखकर बनेंगे। रांची वाराणसी इंटरसिटी का फिर से होगा परिचालन। अर्चना जोशी ने पत्रकारों को बताया कि रांची वाराणसी इंटरसिटी का परिचालन फिर से होगा। इस संबंध में रांची रेल मंडल द्वारा प्रस्ताव जोनल कार्यालय को दिया गया है। वहीं रेलवे में सेफ्टी के मानकों पर पदाधिकारियों को दिशा निर्देश दिया गया। इसके बाद रांची रेलवे स्टेशन पहुंचने के बाद विभिन्न पैसेंजर एसोसिएशन से संग भेंट की। अंत में उन्होंने पार्सल मैनेजमेंट सिस्टम और हटिया यार्ड पर वॉशिंग पिट का उद्घाटन किया। गर्मी के दौरान रांची के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से उड़ानों की संख्या बढ़कर होगी बत्तीस। झारखंड की राजधानी रांची के बिरसा मुंडा हवाई अड्डे पर गर्मी के दौरान उड़ानों की संख्या बढ़ाकर बत्तीस की जा सकती है। सर्दी में उड़ानों की संख्या अट्ठाईस सूचीबद्ध की गई थी, लेकिन चौबीस पच्चीस उड़ानों का ही संचालन हुआ।
जैसे कि जानते हैं, उड़ानों का संचालन शीतकालीन और ग्रीष्मकालीन मौसम के अनुसार किया जाता है। बता दें, बिरसा मुंडा हवाई अड्डा के निदेशक विनोद शर्मा बताते हैं कि भारतीय हवाई अड्डा प्राधिकरण द्वारा प्रकाशित ग्राहक संतुष्टि सूचकांक में Ranchi हवाई अड्डों को दूसरा स्थान मिला है। धन्यवाद।